हेलो फ्रेंड्स, मैं तृप्ति, मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे पनीर की सब्ज़ी। तो आज मैं इस पनीर की सब्ज़ी को बिल्कुल Dhaba Style घर पर बनाकर तैयार करूंगी। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और बहुत ही आसान तरीके से इस सब्ज़ी को आज हम बनाएंगे। तो आइए फ्रेंड्स, इस रेसिपी को बनाकर तैयार कर लेते हैं। इसके लिए सबसे पहले लेंगे Paneer. तो ये मैंने 250 ग्राम Paneer लिया है। इसे हम फ्राई करेंगे। आप चाहें तो इसे ऐसे भी सब्ज़ी में डाल सकते हैं। तो Paneer को फ्राई करने के लिए एक पैन ले लेंगे। पैन में हम दो बड़े चम्मच घी डाल लेंगे। घी जब गर्म हो जाएगा तो हम Paneer को एक एक करके इस तरीके से डाल देंगे। फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पर हम इसे बीच-बीच में चलाते हुए फ्राई करेंगे। बहुत ज़्यादा भी इन्हें फ्राई नहीं करना है। हल्के जब ये ब्राउन कलर के हो जाएंगे तो हम इन्हें निकाल लेंगे। अगर हम इन्हें बहुत ज़्यादा फ्राई कर देंगे तो ये हार्ड हो जाएंगे, इसलिए हम इन्हें हल्का ही फ्राई करने वाले हैं। तो मैंने इन Paneer को फ्राई कर लिया है। अब आप देख सकते हैं इनका कलर हल्का ब्राउन हो चुका है। तो मैं इन सभी Paneer को एक प्लेट में निकाल लूँगी और इसी तरीके से हम सभी Paneer को फ्राई कर लेंगे। और अब हम क्या करेंगे, इस Paneer को पानी में डालेंगे। तो ये मैंने गर्म पानी लिया है। गर्म पानी में हम सभी Paneer को थोड़ी देर के लिए डालकर छोड़ देंगे। ऐसा करने से जो Paneer है वो हमारे सॉफ्ट हो जाते हैं, क्योंकि जब हम पनीर की सब्ज़ी बनाते हैं और अगर Paneer ही सॉफ्ट नहीं होंगे तो पनीर की सब्ज़ी खाने में बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगेगी। बस इस बात का ध्यान रखेंगे कि जो हमारा पानी है वो बिल्कुल उबलता हुआ नहीं होना चाहिए। हमें गर्म पानी लेना है, लेकिन बिल्कुल उबलता हुआ पानी नहीं लेना है। और अब हम इसे 15 से 20 मिनट के लिए गर्म पानी में छोड़ देंगे और उसके बाद हम इसे पानी से निकाल लेंगे। तो जब तक Paneer सॉफ्ट हो रहे हैं तब तक हम ग्रेवी बना के तैयार कर लेते हैं। तो ग्रेवी के लिए मैंने चार मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं और साथ में तीन प्याज लिए हैं। तो टमाटरों को हमें पीसना है और प्याज को हमें छोटा-छोटा काट लेना है। तो मैंने टमाटर को पीस लिया है और साथ में प्याज को छोटा-छोटा काट लिया है। और अब हम ग्रेवी बनाना शुरू करेंगे। तो ग्रेवी के लिए सबसे पहले एक हम कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई के अंदर हम डाल देंगे तेल। तो मैं दो बड़ा चम्मच तेल डाल रही हूँ, साथ में इसमें दो बड़े चम्मच ही घी भी डाल देंगे। आप घी की जगह बटर भी ले सकते हैं। और अब हम इसमें कुछ खड़े गरम मसाले डालेंगे। तो ये मैंने एक छोटा चम्मच जीरा लिया है, एक तेज़पत्ता, चार से पाँच लौंग ले लेंगे, एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची। छोटी इलायची को मैंने हल्का सा क्रश कर लिया है, साथ में दालचीनी का टुकड़ा ले लेंगे। अब इनको हम गरम तेल के अंदर डाल देंगे, लेकिन फ्लेम को लो कर देंगे डालने से पहले, नहीं तो मसाले जल सकते हैं। और डालने के बाद हम इन्हें एक से दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। तो मैंने इनको फ्राई कर लिया है और अब हम इसके अंदर प्याज डाल देंगे जो हमने छोटा-छोटा काट कर रखा है। प्याज को डाल के हमें प्याज को बहुत अच्छे से फ्राई करना है। इसको फ्राई करने में थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि हमें इसे हल्का ब्राउन होने तक फ्राई करना है। तो हम इसे लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे।
प्याज को जब हम अच्छे से फ्राई करते हैं तो जो हमारी सब्ज़ी है वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो अब आप देखिए इनका कलर गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो अब हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। मैंने इसमें एक बड़ा चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट डाला है। आप चाहें तो अदरक और लहसुन को क्रश करके भी डाल सकते हैं और इनको डालने के बाद हमें अच्छे से इसे पकाना है। और अगर आप लहसुन ना खाते हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो मैंने इनको अच्छे से फ्राई कर लिया है और अब हम इसके अंदर डालेंगे बेसन। ढाबे वाले ग्रेवी बनाने के लिए बेसन का इस्तेमाल करते हैं। तो मैं इसमें एक बड़ा चम्मच बेसन डाल रही हूँ। बेसन डालने से जो हमारी ग्रेवी है वो हल्की थिक बनेगी और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगेंगी। जैसे कि हम घर में ग्रेवी बनाने के लिए काजू इस्तेमाल कर लेते हैं, लेकिन वो लोग काजू की जगह बेसन का ही इस्तेमाल करते हैं। लेकिन इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। बस हमें बेसन को बहुत अच्छे से भूनना है, इसमें कच्चा टेस्ट नहीं रहना चाहिए। तो अब बेसन जो है हमारा वो भुन चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, वापस से गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पर हम डालेंगे मसाले। तो ये मैंने कुछ मसाले लिए हैं जिसमें कि मैंने एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी, साथ में लिया है जीरा पाउडर, ये मैंने आधा छोटा चम्मच लिया है, और एक छोटा चम्मच गरम मसाला और एक छोटा चम्मच इसमें कश्मीरी लाल मिर्च, जिससे कलर बहुत अच्छा आएगा सब्जी का, ये तीखी नहीं होती है। अब इन सभी मसालों को इस तेल के अंदर डाल देंगे और इन्हें भी हम अच्छे से भून लेंगे। हमें मसालों को भी अच्छे से भूनना है, बस हमें फ्लेम को लो रखना है, वरना मसाले जल सकते हैं। और मसालों को भूनते वक्त ध्यान रखें कि उसमें घी और तेल सही मात्रा में होना चाहिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा अगर ये ड्राई होंगे तो ये जल जाएंगे। तो अब आप देख सकते हैं जैसे जैसे मैं इस मसाले को भून रही हूँ इसके अंदर से तेल अलग होता जा रहा है, क्योंकि हमने इसमें बेसन डाला है इसलिए इसमें काफ़ी सारा झाग भी बन रहा है। तो अब जो ये हमारा मसाला है वो भूनकर तैयार हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर डाल देंगे टमाटर की प्यूरी। जो हमने चार टमाटर की प्यूरी बना के रखी थी ना, वो इसके अंदर डाल देंगे। आप टमाटर की प्यूरी की जगह टमाटर को ग्रेट करके भी इसके अंदर डाल सकते हैं। और अब मैं इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो मैंने इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब हम इसमें नमक डालेंगे। तो नमक मैं इसमें स्वाद अनुसार डाल रही हूँ। नमक डाल के भी इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद अब हम इस मसाले को बहुत अच्छे से पकाएंगे, यानी कि हमें तब तक पकाना है जब तक कि इसके साइड से तेल ना निकलने लगे और इसका जो टेक्सचर है बिल्कुल लाइट हो जाएगा और बिल्कुल चेंज हो जाएगा। तो मैं इसे अभी मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए पका रही हूँ। तो टमाटर हमारे जल्दी से पक जाएं और इनके साइड से तेल निकलने लगे, इसके लिए हम थोड़ी देर के लिए इसे ढक देंगे। तो मैं इसे पाँच मिनट के लिए ढक दे रही हूँ। पाँच मिनट के बाद हम ढक्कन को हटाकर चेक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि इसके साइड से तेल निकलने लगा है।
और अब हम इसे वापस से दो से तीन मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पर पका लेंगे ताकि जो हमारी ग्रेवी है वो बिल्कुल लाइट हो जाए और इसका टेक्सचर भी बिल्कुल चेंज हो जाए। तो अब आप देखिए जो हमारी ग्रेवी है वो काफ़ी हल्की हो चुकी है और इसका टेक्सचर भी चेंज हो गया है। तो अब मैं इसमें पानी डाल रही हूँ। अभी मैंने इसमें आधा कप पानी डाला है। पानी डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। वैसे जो इसकी ग्रेवी बनती है बहुत ज़्यादा पतली नहीं होती है, तो मैंने इसमें अभी नॉर्मल पानी डाला है। पानी डालने से जो हमारी सब्जी है हल्की ठंडी हो गई है और गैस की फ्लेम को भी हम लो कर देंगे या बंद कर देंगे। उसके बाद हम इसमें दही डालेंगे। दही हम इसमें तीन बड़े चम्मच डाल देंगे। तो दो से तीन बड़े चम्मच दही हमें फेंटा हुआ डालना है। फेंटा हुआ दही डालने के बाद हम इसे धीरे-धीरे इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। लेकिन अभी हमें गैस को बंद रखना है या फिर फ्लेम को लो रखेंगे, नहीं तो दही फट सकता है। तो मैंने दही को ग्रेवी के अंदर अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम गैस की फ्लेम को मीडियम टू हाई रखेंगे और इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे। तो हमें तब तक पकाना है जब तक कि वापस से इसके अंदर से तेल ना निकलने लगे। हमने दही डाला है इसलिए तेल बहुत जल्दी इसके अंदर से निकलने लगेगा। तो आप देख सकते हैं कि दही डालने के बाद जो तेल है वो और ज़्यादा निकल के बाहर आया है। और अब हम इसके अंदर वापस से पानी डालेंगे। तो लेकिन इस बार जो हम पानी डालेंगे वो गर्म पानी डालेंगे। गर्म पानी डालने से तेल और ज़्यादा निकल के सब्जी में से आता है और कलर भी इसका बहुत अच्छा आता है। और गर्म पानी डालने से हमें बहुत ज़्यादा इसको पकाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। तो मैंने इसके अंदर एक कप गर्म पानी डाला है। पानी की मात्रा कम या ज़्यादा की जा सकती है। अगर आपको पतली ग्रेवी पसंद है तो आप थोड़ा ज़्यादा पानी डालिए, अगर गाढ़ी ग्रेवी पसंद है तो थोड़ा कम पानी डालिए। और अब हम इसे वापस से पकाएंगे। तो उससे पहले मैं इसके अंदर डाल दूंगी कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को हमें क्रश करके डालना है, तो मैं इस तरीके से हाथों से क्रश करके डाल रही हूँ। और कसूरी मेथी डालने के बाद हम इसमें हरी मिर्च डालेंगे। तो मैं दो हरी मिर्च को बीच में से काट कर डाल रही हूँ। कसूरी मेथी जो हम डालेंगे इस बात का ध्यान रखना है कि उसे भून कर डालना है। और अब हम इसे चार से पाँच मिनट के लिए उबलने देंगे। तो चार से पाँच मिनट हो चुके हैं इसे उबलते हुए। तो अब हम इसके अंदर Paneer डाल देंगे। तो आप देख सकते हैं कि जो Paneer हम ग्रेवी के अंदर डाल रहे हैं वो काफ़ी खड़े खड़े हैं, क्योंकि हमने इन्हें फ्राई किया था और साथ में पानी में डाल के इनको सॉफ्ट भी कर लिया था। और अब हम क्या करेंगे कि इसे वापस से पाँच मिनट के लिए ढककर पका लेंगे ताकि सभी मसाले इसके अंदर एब्जॉर्ब हो जाएं।
तो पाँच मिनट हो चुके हैं और अब हम ढक्कन को हटा लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि ऊपर काफ़ी मात्रा में तेल आया है क्योंकि हमने इसके अंदर दही डाला था और काफ़ी अच्छी सब्ज़ी देखने में लग रही है। लास्ट में मैं इसमें एक छोटा चम्मच घी डाल रही हूँ और घी डाल के हम इसे वापस से ढक देंगे, फ्लेम को लो कर देंगे और इसे एक मिनट के लिए हमें पकाना है, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। इससे जो सब्ज़ी में खुशबू भी बहुत अच्छी आएगी। तो फ्रेंड्स, हमारी पनीर की सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। बहुत ही टेस्टी पनीर की सब्ज़ी बनी है। आप इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई करें और रेसिपी पसंद आए तो please like, share and subscribe करना ना भूलें और बेल आइकॉन पर भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे।